हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो आज के हॉट टॉपिक में हम बात करने वाले एक नए टर्म की, और ये फाइनेंशियल टर्म है और इसका नाम है Surety Bond. तो जो बच्चे RBI ग्रेड बी, नाबार्ड या for example SEBI bank exam की तैयारी कर रहे हैं या यूपीएससी लेवल की, उनके लिए ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Surety bond एक नया बॉन्ड। दोस्तों हमने पहले बहुत सारे बॉन्ड पढ़े हुए अपनी क्लास में, है ना, लेकिन Surety Bond ये नाम पहली बार सुन रहे हैं। तो Surety Bond है क्या, इसमें क्या चीज़ें आएंगी, हम सारी बात करेंगे आपसे। अगर आपने इस बार का बजट ध्यान से पढ़ा होगा तो इस बार के बजट में हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने Surety Bond के बारे में कुछ बोला था। तो Surety Bond है क्या, ये नया टर्म क्यों आया है, हम सारी बात करने वाले हैं। पहले ध्यान सुनिए मेरी बात। तो पहला पॉइंट ये है कि Surety Bond न्यूज में क्यों है, हम पहले वो देख लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो Surety Bond का यूज कहां पर होता है बेसिकली, पहले वो समझते हैं। तो Surety Bond का यूज होता है बेसिकली इंफ्रा प्रोजेक्ट में, रोड्स में, हाईवेज में, हॉस्पिटल्स में, गवर्नमेंट स्कूल कॉलेजेस में। जब हम गवर्नमेंट की बात करते हैं, गवर्नमेंट के इंफ्रा प्रोजेक्ट की बात करते हैं, तो Surety Bond का नाम सामने आता है। तो Surety Bond है क्या एग्जैक्टली में, चलिए बात करते हैं, ठीक है। देखिए वाई न्यूज, तो Surety Bond न्यूज में क्यों है, अभी कल ही न्यूज में था ये। देखिए recently the ministry of road sorry recently the ministry of road transport and highway, ठीक है, तो मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे की बात करें तो इन्होंने क्या किया है, हाँ, तो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने IRDA से बोला हुआ है, इन्होंने IRDA से बोला हुआ है कि आपको डेवलप करना चाहिए एक मॉडल, सॉरी, तो recently ministry of road transport और हाईवे ने क्या बोला हुआ है, इन्होंने बोला है कि इन्होंने IRDA से बोला है to develop a model product on the surety bond in consultation with the general insurance company. तो ministry of road transport और हाईवे ने क्यों बोला है, क्योंकि मैंने अभी आपसे बताया कि Surety Bond का यूज होता है इंफ्रा प्रोजेक्ट में होता है। तो ministry of road transport highway ने IRDA से बोला है कि भाई आप जनरल इंश्योरेंस कंपनी से मिलिए और Surety Bond का एक मॉडल प्रेजेंट करिए ताकि हम लोग भी सेटिस्फाइड हो पाए। तो अब ये क्यों बोला गया, ठीक है, देखिए हम आगे बढ़ते हैं। Surety Bond होता क्या है पहले हम वो समझते हैं, ठीक है। देखिए हो सकता हो कि आपकी, आपको इस लैंग्वेज में क्लियर ना हो, लेकिन लास्ट तक बने रहेंगे तो मैं क्लियर कर दूंगा, ठीक है। देखिए तो surety bond is provided by the insurance company, यानी हमें यह क्लियर है कि Surety Bond जो है ये इंश्योरेंस कंपनी प्रोवाइड करती है on behalf of the contractor. अब ये कॉन्ट्रैक्टर क्यों दोस्तों, क्योंकि हमको अच्छे से पता है कि जब हम गवर्नमेंट की बात करते हैं प्रोजेक्ट की, फॉर एग्जांपल रोड की बात करते हैं, हाईवेज की बात करते हैं या हॉस्पिटल्स की बात करते हैं, स्कूल्स की बात करते हैं, तो ये काम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया किसी कॉन्ट्रैक्टर को देता है, ठीक। तो surety bond is provided by the insurance company on behalf of the contractor to the entity which is awarding the project. कौन अवार्ड कर रहा है? गवर्नमेंट कर रही है। यानी अगर ध्यान समझिए तो क्या लिखा है कि Surety Bond जो है ये प्रोवाइड करती है insurance company on behalf of contractor to the government of India. अब इसका मतलब मैं और क्लियर कर दूंगा, तो अभी इतना समझिए कि Surety Bond इंश्योरेंस कंपनी देती है on behalf of contractor to the government of India, ठीक है, इतना पहले समझिए, आगे बढ़ते हैं।
क्या बोला गया, कितने पार्टीज में होते हैं? तो Surety Bond में कितने पार्टीज होते हैं? तो Surety Bond में तीन पार्टीज होते हैं, principal, surety and obligee. Principal, surety and obligee. अब ये क्या है दोस्तों, अब ये प्रिंसिपल, श्योरिटी एंड ऑब्लिगी क्या है, आइए समझते हैं। ठीक है, देखिए अगर हम ध्यान से इस इमेज को समझें तो यहाँ पे ऑब्लिगी हमको दिखाई पड़ रहा है, यहाँ पे प्रिंसिपल हमको दिखाई पड़ रहा है और यहाँ पे हमें श्योरिटी दिखाई पड़ रहा है। श्योरिटी कौन होता है? श्योरिटी इंश्योरेंस कंपनी होती है, श्योरिटी इंश्योरेंस कंपनी होती है। ठीक है, बाकी आप समझ नहीं पाओगे तो मुझे अपनी भाषा में आपको समझाना पड़ेगा कि Surety Bond बेसिकली होते क्या। इस इमेज को ध्यान से देखिए, इसमें तीन पार्टी आपको दिखाई पड़ रही है। चलिए अब मैं एक्सप्लेन करता हूं कि Surety Bond का यूज कहां पर शुरू हुआ। देखिए स्टार्टिंग कहां से हुई, स्टार्टिंग कैसे हुई, देखिए यहाँ पे। देखिए दोस्तों पहले क्या होता था, जैसे मान लीजिए हमारे देश में कोई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कोई प्रोजेक्ट है, कोई प्रोजेक्ट है, कोई प्रोजेक्ट है मतलब कि कोई हाईवे बन रहा है या रोड बन रही है बड़ी, ठीक, या एक्सप्रेसवे बन रहा है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया, इसका टेंडर निकाला। टेंडर जानते हैं आप लोग, तो भारत सरकार टेंडर निकालती है और जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टेंडर निकालती है तो बहुत सारी कंपनी बिड करती है कि आप हमको कॉन्ट्रैक्ट दीजिए, हम आपका रोड बना देंगे। किसी का बिड सस्ता होता है, किसी का महंगा होता है कि हम बेटर क्वालिटी देंगे। फिर भारत सरकार अपने टर्म्स एंड कंडीशन को देखती है और फिर जो सही लगता है कॉन्ट्रैक्टर, उससे कॉन्ट्रैक्ट मिलता है। ठीक है, चलिए तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक कॉन्ट्रैक्टर को कॉन्ट्रैक्ट दे दिया, एक एक्सप्रेसवे का या हाईवे का या किसी चीज का। अब मान लीजिए गवर्नमेंट के हिसाब से विद इन सिक्स मंथ, एक साल या दो साल या तीन साल जो भी है, आपको कॉन्ट्रैक्ट खत्म करना है टाइम से। लेकिन अब मान लो फॉर एग्जांपल की जो कॉन्ट्रैक्टर है, मान लो ये नहीं कर पा रहा है, ठीक है, ये नहीं कर पा रहा टाइमली। देखिए तो क्या होगा, अगर कॉन्ट्रैक्टर फेल हो जाएगा अपने ऑब्लिगेशन में, अपने अपने जो उसके वो टर्म्स एंड कंडीशन थे, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसका जो सिक्योरिटी अमाउंट है वो रख लेती है अपने पास। तो पहले क्या होता था, पहले ये जो कॉन्ट्रैक्टर होते थे ये हमारे देश में किसी बैंक से एग्रीमेंट करते थे, किसी बैंक से एग्रीमेंट करते थे, ठीक है, बैंक से। और बैंक से एग्रीमेंट क्यों करते थे, क्योंकि बैंक यहां बीच में था। तो बैंक का कहना यह था गवर्नमेंट से कि देखिए सर, अगर कॉन्ट्रैक्टर टाइम से पैसा पे नहीं कर, टाइम से काम नहीं कर पाएगा तो जो भी आपका लॉस होगा वो हम भरेंगे, वो हम भरेंगे। इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं बैंक गारंटी बोलते हैं, इसे हम बैंक गारंटी बोलते हैं। तो पहले ये सिस्टम देश में था हमारे। आप बोलेंगे सर बैंक क्यों इतना आगे बढ़ रहा है, बैंक क्यों इनका इनका बोलेगा रिस्पॉन्सिबिलिटी, क्योंकि इसके बदले में कॉन्ट्रैक्टर बैंक को फीस पे करता है, फीस पे करता है। कॉन्ट्रैक्टर बैंक से सर्विस लेता है, बैंक गारंटी की सर्विस लेता है कि भैया हम तुमको मंथली या पर वीक इतना पैसा देंगे और तुम्हारे गारंटर हो। तो गारंटर खड़ा है गवर्नमेंट के सामने कि अगर वो पे नहीं कर पाएंगे तो हम पे करेंगे। तो पहले ऐसा होता था हमारे देश में। तो बैंकों की वजह से हमारे देश में इंफ्रा प्रोजेक्ट अच्छे चलते थे। लेकिन दोस्तों कोविड नाइनटीन आ गया और कोविड नाइनटीन आने के बाद क्या हुआ, कोविड नाइनटीन आने के बाद हमारे देश में जो बैंक है उनको लॉस होना शुरू हो गया। लॉस क्यों हुआ भाई, आपको बताइए भाई। कोविड नाइनटीन में कस्टमर घर से बाहर निकल नहीं पाए, और जब घर से बाहर नहीं निकल पाए तो Bank में पैसा डिपॉजिट कम हुआ, मतलब हर तरफ से Bank को लॉस हुआ। और वैसे भी Bank ने जो लोन बांटा हुआ है बहुत लोग को, तो हमको ये पता था कि कोविड नाइनटीन में Bank का पैसा फंस गया है। इवन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मोराटोरियम दे दिया, तीन महीने का दे दिया। मतलब गवर्नमेंट ने इनडायरेक्टली बैंकों से बोला कि भाई आप पनिश मत करो किसी को, अगर पैसे नहीं दे पा रहे हैं आप सपोर्ट करो। जबकि तो कहने का मतलब कोविड नाइनटीन के बाद जो बैंक्स हैं उनको कहीं ना कहीं फाइनेंशियल लॉस हुआ। तो इस लॉस देखते हुए बैंकों ने मना कर दिया आपसे कि भाई इसमें रिस्क जाता है, हम ये काम नहीं करेंगे। अगर Bank नहीं करेंगे फिर कौन करेगा, फिर कौन करेगा? तो यहां पर एक निकल के आया कि insurance company, because insurance company loss में कमी रहती। तो इंश्योरेंस कंपनी कैसे काम करेंगे? Through surety bond. कैसे देखो, अब यहां पे नया नियम क्या गया है, ये IRDA insurance company government of India ने मिलकर बनाया, ठीक है। देखिए अब क्या होगा, अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कोई प्रोजेक्ट होगा, ठीक है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये प्रोजेक्ट किसी कॉन्ट्रैक्टर को देगा, ठीक। अब मान लीजिए कॉन्ट्रैक्टर जो है वो टाइम से पे टाइम से काम नहीं कर पाया फॉर एग्जांपल, तो आपको बताया गया इसकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसकी जमानत राशि ले लेगी और कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर देगी, तो उसको भी लॉस होगा। तो अब क्या होता है दोस्तों, अब कॉन्ट्रैक्टर क्या करता है, कॉन्ट्रैक्टर इंश्योरेंस कंपनी से टाई अप करता है, इंश्योरेंस कंपनी से सेम। तो कॉन्ट्रैक्टर इंश्योरेंस कंपनी से कॉन्ट्रैक्ट करता है। अब इंश्योरेंस कंपनी का मतलब क्या है, कॉन्ट्रैक्टर क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्टर करेगा भैया हमें तुम Surety Bond दे दो, एक पेज Surety Bond, ठीक है, और ये Surety Bond कॉन्ट्रैक्टर खरीद लेगा। तो अगर कॉन्ट्रैक्टर ने किसी एक्स वाई जेड कंपनी से Surety Bond खरीदा हुआ है तो इसका मतलब ये होगा कि अगर कॉन्ट्रैक्टर भविष्य में फेल होता है तो उसका पैसा insurance company government of India को पे करेगी, यानी इंश्योरेंस कंपनी सिक्योरिटी, यानी ये सिक्योरिटी है दोस्तों, ठीक। और जो Surety Bond में निवेश करता है वो क्या होता है, वो प्रिंसिपल होता है, यानी जो कॉन्ट्रैक्टर होगा वो प्रिंसिपल होगा। आप देखो यहाँ पे। और ऑब्लिगी मतलब क्या होता है, जिसको बेनिफिट्स मिलते हैं, मतलब गवर्नमेंट का टेंडर है, तो गवर्नमेंट को अगर ये कॉन्ट्रैक्टर टाइम से काम पूरा नहीं कर पाएगा तो जो भी लॉस होगा वो कौन पे करेगा, इंश्योरेंस कंपनी। तो ये कौन है, इन्हें क्या बोलते हैं, इन्हें ऑब्लिगी बोलते हैं। इन्हें कौन बोलते हैं, इन्हें हम बोलते हैं ऑब्लिगी, ऑब्लिगी इन्हें बोलते हैं, ठीक है, ऑब्लिगी। तो फिर समझ लो दोस्तों, तो Surety Bond में क्या होता है, एक कॉन्ट्रैक्टर एक इंश्योरेंस कंपनी से Surety Bond परचेस कर लेता है और इसके बदले में भाई वो बॉन्ड परचेस किया है तो वो कुछ ना कुछ फीस पे करेगा इंश्योरेंस कंपनी को। तो अगर इंश्योरेंस कंपनी ने किसी कॉन्ट्रैक्टर को ये बॉन्ड बेचा है तो अब इंश्योरेंस कंपनी लाइबल हो गई है कि अगर कॉन्ट्रैक्टर ये काम पूरा नहीं कर पाएगा तो हम पैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को देंगे। तो बैंकों की जगह इंश्योरेंस कंपनी ले ली है। तो इस बात को पहली बार हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला था ड्यूरिंग the budget session कि हम Surety Bond Launch करने वाले हैं थ्रू इंश्योरेंस कंपनीज, जिसके थ्रू क्या होगा कि जो हमारे इंफ्रा प्रोजेक्ट हैं उनको टाइम से पैसा मिलता रहेगा और कोई भी लैक नहीं होगा इसमें हमारा, ठीक है। ये बहुत बढ़िया प्लान है। तो Surety Bond क्या होता है वो मैंने एक्सप्लेन कर दिया सबको, ठीक है। तो I hope को आपको इन्फॉर्मेशन क्लियर होगी दोस्तों। और कुछ बात करें हम यहाँ पे, तो Surety Bond कैसा लगा वीडियो हमें प्लीज कमेंट करें दोस्तों। ये मेरी प्रोफाइल है अनअकैडमी पर, abhijeet mishra मेरा नाम है। आप मुझे bank exams के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, ये मेरी प्रोफाइल है दोस्तों। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपको अगर करंट अफेयर्स में दिक्कत है तो करंट अफेयर्स एमसीक्यूज क्लास हमारी चलती है डेली अनअकैडमी स्पेशल पे, और ये क्लास हमारी चलती है कब, हर ये क्लास की टाइमिंग है टेन टेन पीएम पे। तो ये क्लास डेली हमारी होती है, सीए एमसीक्यूज हमारी क्लास है दोस्तों। और जैसे फॉर एग्जांपल अगर आज डेट है ट्वेंटी फर्स्ट जून, तो ये क्लास ट्वेंटी फर्स्ट जून को दस दस पे आपकी होनी होनी है, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं छब्बीस जून को आपका Scholarship Test है, और ये टेस्ट कैसा है दोस्तों, देखिए अगर आप इस टेस्ट में पार्टिसिपेट करते हैं तो आपको टॉप फाइव लोग को, जो टॉप फाइव रैंक होल्डर होंगे उन्हें प्राइज मिलेगा। Laptop first prize, mobile second prize, earpod third prize, पांच हजार रुपए के वाउचर फोर्थ प्राइज, और ढाई हजार के वाउचर पांचवा प्राइज। करना कुछ नहीं है, आपको हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पे जाइए, क्लिक करिए, और क्लिक करने के बाद क्या होगा दोस्तों, आपको हमारे लिए इनरोलमेंट आएगा। हमारा कोड आपको करना है A V P one zero, जिससे आपको फ्री में मिल जाएगा इसमें रजिस्ट्रेशन, और आप टेस्ट दीजिए दस बजे है मॉर्निंग में, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा हमारी टीम में से अरुण सर और पुनीत सर का बैच आ रहा है, ये बैच है फॉर the RRB PO clerical दो हजार बाईस प्रीलिम्स, ठीक है। तो अरुण सर और Puneet sir, Arun sir quant पढ़ाएंगे, पुनीत सर रीजनिंग पढ़ाएंगे आपको। <coughs> तो आप हमारे बैच ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी पर दोस्तों। इसके अलावा अनअकैडमी पर जब आप बैच ज्वाइन करते हैं तो आपको अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स के बैच ऑटोमेटिकली मिल जाते हैं, सब फ्री ऑफ कॉस्ट होता है आपके लिए, ठीक है। तो ये टॉप एजुकेटर्स अनअकैडमी के हैं, आपको मेरी पिक यहाँ पे दिखाई पड़ रही होगी, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा तमाम बैच और भी हैं, तो आपकी बेटर तैयारी हो जाएगी अनअकैडमी ज्वाइन करने पे दोस्तों, ठीक है। तो आप प्लीज ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो। इसके अलावा दोस्तों आपको हम कोर्स दे ही रहे हैं, आपको हम टेस्ट सीरीज करा रहे हैं, और ये टेस्ट सीरीज पीओ की है, एसबीआई पीओ की है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कब कब टेस्ट सीरीज है, हमारे platform पर आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी। दोस्तों ऑनलाइन क्लास में कभी कभी ऐसा होता है कि हम डाउट पूछ नहीं पाते हैं, बहुत सारे बच्चे होते हैं। तो मान लीजिए अगर कुछ डाउट आपके रह गए हैं क्लास में, या फिर आप बाद में कुछ रिवीजन करो, नए नए डाउट्स आते हैं, तो आपको उस डाउट का स्क्रीनशॉट लेना है, अनअकैडमी ऐप पर आना है या वेब पर आना है, यहाँ पे डाउट एंड सोल्यूशन ऑप्शन पे जाना है और आपको क्लिक करना है आस्क न्यू डाउट। आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने अपलोड करने का ऑप्शन आएगा, इमेज जो आपने स्क्रीनशॉट लिया है अपलोड कर लीजिए। अनअकैडमी की तरफ से आपको यहाँ पे क्या मिलता है, यहाँ पे आपको सोल्यूशन मिल जाता है दोस्तों, ठीक है। अच्छा, अनअकैडमी ज्वाइन कैसे करेंगे आप? आपके सामने प्लस और आइकॉनिक दो के ऑप्शन होते हैं दोस्तों। अगर हम प्लस की बात करें तो फीस कितनी है आपकी, चौबीस महीने की फीस पड़ती है आपकी तीन सौ पच्चीस रुपए पर मंथ के हिसाब से, बारह महीने की फीस पड़ती है आपकी पांच सौ बयालीस रुपए पर मंथ के हिसाब से। और यहां भी हमारा कोड A V P one zero आप लगाइए, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा दोस्तों। वहीं आइकॉनिक की बात करें तो ये थोड़ा महंगा है, क्योंकि यहां पर बहुत जगह आपको प्रेफरेंस मिलती है। अगर आप आइकॉनिक एडमिशन लेते हैं तो आपको आस्क के डाउट में, रेज हैंड में, इन सब में प्रेफरेंस मिलती है। साथ ही साथ आपको अलग से एक मेंटोर मिलता है जो आपसे कॉल पे बात करेगा, आपको समझाएगा कैसे तैयारी करनी होती है, गाइडेंस देंगे। इसके अलावा अनअकैडमी ऐप पर आपका क्या प्रोग्रेस है, आपने कितनी क्लास ली, कौन सी क्लास आप मिस कर रहे हो, वो सब कुछ गाइडेंस आपको देते रहते हैं, ठीक है। ये तो ये थोड़ा महंगा है, तो 24 महीने की फीस है आपकी तीन सौ नब्बे रुपए पर मंथ के हिसाब से और 12 महीने की छह सौ पचास रुपए पर मंथ के हिसाब से। तो यहाँ पे हमारा कोड आप AVP10 लगाएंगे तो आपको 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक दोस्तों। तो ये फीस के बारे में हो गया। तो वीडियो हमारा कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट करें। अगर आप वीडियो को लाइक करते हैं अच्छी बात है, अपने दोस्तों यारों सखी सहेलियों के साथ आप वीडियो को शेयर कर सकते हैं, ये हॉट टॉपिक है। और गाइस अगर आप चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.